क्या नरेंद्र मोदी देख पा रहे हैं कि नफरत की आग कहां से कहां जा पहुंची है? मुस्लिम हो तो पाकिस्तानी, पंजाबी सिख हो तो खालिस्तानी। धर्म के नाम पर किस तरह से देश को बांटना आज महंगा पड़ता जा रहा है, ये किसने सोचा होगा? सोचना चाहिए था दोस्तों, जब 2002 गुजरात दंगे का मास्टरमाइंड होने का आरोप जिन पर लगा था और जांच सही ढंग से नहीं की गई थी, जब उस मुख्यमंत्री को आप 2014 में प्रधानमंत्री बनाए थे, तब आपको सोचने की जरूरत थी। आज इसीलिए ये नफरती आग देश को महंगा पड़ता चला जा रहा है। बंगाल से जो भयंकर वीडियो वायरल हो रहा है, उसे देखकर क्या मोदी जी हाथ जोड़कर माफी मांगेंगे कि हाँ, मेरी पार्टी के नफरती एजेंडे ने आज देश में धार्मिक उन्माद को पैदा कर दिया है? दोस्तों, बंगाल में एक आईपीएस, आईपीएस अधिकारी को भाजपाई नेताओं ने सरेआम खालिस्तानी कहा और ये खबर जो है ये देश में नहीं विदेशों में भी इसके चलते हंगामा शुरू हो गया है, जिस पर अब मोदी जी को जवाब देना होगा, वो भी अंतर्राष्ट्रीय पटल पर। क्या है पूरा मामला बताएंगे आपको विस्तार से, तो वीडियो को अंत तक देखिएगा। आप सभी का देश नीति पर।
देशनीति, केवल सच्ची और पक्की खबरें।
sandeshkhali में महिलाओं के साथ, बंगाल के sandeshkhali में महिलाओं के साथ जो हो रहा था उस पर जांच चल रही थी। मणिपुर को टोटली इग्नोर करने वाली भारतीय जनता पार्टी sandeshkhali मामले पर पूरी तरह से संवेदनशील नजर आ रही थी। लेकिन अच्छी बात है कि मणिपुर नहीं पर sandeshkhali में राजनीतिक फायदे के चलते ही सही, लेकिन भाजपा नेताओं ने इस मुद्दे को नेशनल हेडलाइन बना दिया। ऐसे में भाजपा नेता जो है वो sandeshkhali जा रहे थे और एक नहीं सारे भाजपा नेता sandeshkhali जा रहे थे। दोस्तों, आप फोटो में देख सकते हैं कि किस तरह से sandeshkhali हम तुम्हारे साथ है इस स्लोगन के साथ, इस नारे के साथ कुर्ते में, टी शर्ट में इसे छपवा कर सभी भाजपा नेताओं ने sandeshkhali के लिए वो सब रवाना हुए। लेकिन इससे मामला ना बिगड़े, राजनीति ना हो, पुलिस ने भाजपाइयों को रोका क्योंकि वो नारेबाजी भी कर रहे थे। इसमें गुस्से में आग बबूला होकर के भाजपा नेता Subhendu Adhikari और अग्निमित्रा पाल ने आईपीएस ऑफिसर को खालिस्तानी करार दिया। और फिर क्या होना था, विवाद खड़ा हो गया और विवाद मतलब भयंकर विवाद जिसका आंच जो है वो इंटरनेशनल स्तर पर जा पहुंचा है।
You are saying I'm a Khalistani. I will, I I will take action on this. Yes link, क्योंकि मैंने टर्बन पहना है तो आप लोग ये बोल रहे हैं। अगर मैंने टर्बन ना पहना होता आप मुझे बोलते खालिस्तानी।
आप पुलिस का
आप, मैंने पुलिस बोला, पुलिस को बोलिए, आप मेरे रिलीजन पे नहीं बोल सकते।
आप पुलिस का दायित्व
आपके रिलीजन पे नहीं बोल रहा मैं, आप मेरे रिलीजन पे नहीं बोल सकते।
नहीं बोला
क्यों बोला खालिस्तानी? उन्होंने बोला अभी वीडियो में। नहीं, आपके रिलीजन पे कुछ बोला किसी ने? मेरे रिलीजन पे क्यों बोला?
आप पुलिस का दायित्व निभाइए। कर रहे हो। आप पुलिस का दायित्व निभाइए।
You are commenting on my religion. Nobody is making any comments on religion. Only you are making. मैंने पगड़ी पहना है तो आप मुझे खालिस्तानी बोलेंगे क्योंकि मैंने पगड़ी पहना है। हैं? ये आप लोग की हिम्मत है? अगर कोई पुलिस वाला पगड़ी पहना है तो वो खालिस्तानी है। ये आप लोग की होगा, ये आप लोग बोल रहे हैं, ये आपका लेवल है, ये आप लोग का लेवल है। एक पुलिस ऑफिसर जिसने पगड़ी पहना है उसको आप खालिस्तानी बोल रहे हैं क्योंकि वो अपनी ड्यूटी कर रहा है। They are making comments, they are saying me Khalistani. क्यों? मैंने टर्बन पहना इसलिए।
आईपीएस ऑफिसर खुद कहने पर मजबूर हो गए कि मैंने पगड़ी पहनी है, इसीलिए आप ये कह रहे हैं क्या? अगर मैंने पगड़ी नहीं पहनी होती तो क्या आप मुझे खालिस्तानी कहते? आप पुलिस के बारे में जो चाहे कह सकते हैं, लेकिन मेरे धर्म पर कमेंट्स मत कीजिए। ये ऑफिसर बंगाल पुलिस के इंटेलिजेंस ब्यूरो के स्पेशल सुपरिंटेंडेंट 2016 बैच के आईपीएस अधिकारी जसप्रीत सिंह हैं। ऐसे में यह मामला कोई छोटा-मोटा मुद्दा बन के नहीं रह गया। एक आईपीएस अधिकारी को सरेआम, जो कि सिख है, उनके माथे पर पगड़ी के चलते और उन्होंने इन भाजपाई नेताओं, नेताओं को रोका है, इसके चलते उन्हें खालिस्तानी कहा गया। यह दिखाता है कि किस नफरती जहर को समाज में घोला गया। दोस्तों, इस वीडियो को शेयर करते हुए mamata banerjee ने Twitter पर लिखा कि आज भाजपा की विभाजनकारी राजनीति ने संवैधानिक सीमाओं को बेशर्मी से लांघ दिया है। भाजपा के अनुसार पगड़ी पहनने वाला हर व्यक्ति खालिस्तानी है। मैं हमारे राष्ट्र के प्रति अपने बलिदानों और अटूट दृढ़ संकल्प के लिए पूजनीय हमारे सिख भाइयों और बहनों की प्रतिष्ठा को कमजोर करने के इस दुस्साहसिक प्रयास की कड़ी निंदा करती हूँ। हम बंगाल के सामाजिक सौहार्द की रक्षा के लिए दृढ़ हैं और इसे बाधित करने के किसी भी प्रयास को रोकने के लिए सख्त कानूनी कदम उठाएंगे। इस वीडियो को देखिए दोस्तों, भाजपा कार्यालय के बाहर, भारतीय जनता पार्टी ऑफिस के बाहर सिख विरोधी पार्टी बीजेपी को करार दिया गया और बड़े-बड़े एलईडी स्क्रीन पर उस विवादित बयान को लगातार चलवाया गया।
बीजेपी मुर्दाबाद मुर्दाबाद मुर्दाबाद। सिख विरोधी बीजेपी मुर्दाबाद मुर्दाबाद मुर्दाबाद। सिखों से माफी मांगो माफी मांगो माफी मांगो। नरेंद्र मोदी माफी मांगो माफी मांगो माफी मांगो। अमित शाह माफी मांगो माफी मांगो माफी मांगो। सिख विरोधी बीजेपी हाय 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 हाय।
दोस्तों, इतना ही नहीं, एडीजी और आईजीपी साउथ बंगाल के सुप्रतिम सरकार और एडीजी की ओर से बंगाल पुलिस की ओर से ये दावा किया गया कि यह जानबूझकर किया गया एक दुर्भाग्यपूर्ण काम था, जिसका उद्देश्य एक समुदाय की धार्मिक भावनाओं को अपमानित करना था। क्योंकि किसी ने पगड़ी पहन रखी है तो आप उस व्यक्ति को Khalistani नहीं कह सकते, ये स्वीकार्य नहीं है। जरूरत पड़ने पर कानूनी कदम उठाएंगे। दोस्तों, ये मामला सिर्फ हमारे देश में ही सीमित नहीं है, इस खबर ने इंटरनेशनल मीडिया में भी जगह बनाई है। लेकिन मैं इसे महज एक खबर नहीं कहूंगी, इसे आप एक खबर कहते हुए नजरअंदाज नहीं कर सकते। दोस्तों, ये आज का भारत है जिसे नरेंद्र मोदी ने जन्म दिया है, सींचा है कि आपको सब कुछ धार्मिक चश्मे से देखना होगा, वहां माइनॉरिटीज के लिए कोई जगह नहीं दी जाएगी। आज मोदी जी को जवाब देना होगा कि क्योंकि सिर्फ पगड़ी बांधकर गुरुद्वारे पर माथा टेकने से मोदी जी सेकुलर प्रधानमंत्री नहीं बन सकते। दोस्तों, नरेंद्र मोदी जी को सोचने की जरूरत है कि उनसे भी पहले इस देश को भारतीय जनता पार्टी ने चलाया है। अटल बिहारी जैसे भाजपा नेता ने इस देश को बेहतरीन तरीके से चलाया है, लेकिन इस तरह से धार्मिक उन्माद उन्होंने पैदा नहीं करी, क्योंकि देश को बर्बाद करने पर इस तरह से कोई प्रधानमंत्री इससे पहले तुले हुए नहीं थे, वो भी धार्मिक कारणों के चलते, वो भी धार्मिक मुद्दों को भुना भुना करके हम राजनीतिक फायदा लूटे, इस तरह की मेंटेलिटी आज तक किसी प्रधानमंत्री ने नहीं रखी। लेकिन क्या मोदी जी देश को 2002 का गुजरात बनाना चाहते हैं, या शायद वो बना चुके हैं? धर्म का आफीम चटा चटा करके जिस तरह से आपका भेजा फ्राई आज की भारतीय जनता पार्टी और मेन स्ट्रीम मीडिया कर रही है, जिसके कारण हम विश्व के आगे विश्व गुरु बन पाए या ना बन पाए, माइनॉरिटी विरोधी जरूर बन गए हैं। दोस्तों, इस पूरे विषय को आप किस तरह से देखते हैं? बंगाल में जिस तरह से एक आईपीएस अधिकारी को सरेआम Khalistani कहा गया क्योंकि वो सिख है, क्योंकि उन्होंने पागड़ी पहन रखी थी, क्या ये जायज है? क्या ये दिखाता नहीं है कि कहीं ना कहीं हम भारत को 2002 का गुजरात बनाने पर तुले हुए हैं? आप इस विषय को जिस भी अंदाज में देखते हैं, कमेंट कर अपनी राय हमारे साथ शेयर करें। बाकी देशनीति यूं ही पड़ताल के साथ हर एक सच को आपके आगे उजागर कर सके, इसके लिए हमें आपके सहयोगिता की सबसे ज्यादा जरूरत है। दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, फेसबुक और Twitter पर देशनीति को फॉलो कीजिएगा, ताकि देशनीति यूं ही बेबाक और बेखौफ होकर आप तक सच्ची खबरें पहुंचा सके। बहुत बहुत शुक्रिया। जय हिंद, जय भारत।